नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है Uttarakhand Winser year book series, जिसमें हम पूरी विंसर ईयर बुक को पेज बाय पेज यहाँ पे कवर कर रहे हैं। आज हमारा ये इस सीरीज़ का इकतीसवां पार्ट होगा। अगर आपने इस सीरीज़ के प्रीवियस पार्ट्स को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ये सीरीज़ आपके Uttarakhand GK, Uttarakhand current affair, सामान्य ज्ञान और सामान्य ज्ञान करंट अफेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन सब के क्वेश्चंस आपको इस सीरीज़ में देखने को मिलेंगे। आज का ये वीडियो हमारा इसका इकतीसवां पार्ट होगा। इसमें भी हम उत्तराखंड के 20 इंपॉर्टेंट MCQs को यहाँ पे कवर करेंगे। आज की वीडियो में आपको उत्तराखंड जीके और उत्तराखंड करंट अफेयर के क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे विद एक्स्ट्रा फैक्ट, जिससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपकी अच्छे से प्रैक्टिस भी यहाँ पर हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, वर्तमान में उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? देखिए, उत्तराखंड हाईकोर्ट को लेकर आपसे ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं। हम कोशिश करेंगे उन सभी क्वेश्चन को इसी क्वेश्चन के साथ यहीं पे कवर कर जाएं, आपका रिवाइज भी यहीं पर हो जाएगा। देखिए, उत्तराखंड अगर हम हाईकोर्ट की बात करते हैं, वर्तमान में इसके जो चीफ जस्टिस हैं उनका नाम है विपिन सांघी। इनका नाम आपको याद करना है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बनता है, उत्तराखंड हाईकोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो उत्तराखंड हाईकोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश थे अशोक अभयंकर देसाई। ठीक है, उत्तराखंड हाईकोर्ट का गठन कब किया गया यह भी पूछा जाता है। तो जब राज्य का गठन हुआ 9 नवंबर सन 2000 में, उसी समय हाईकोर्ट का भी गठन हुआ था। ठीक है, तो इसकी डेट भी सेम है। किस आर्टिकल में संविधान के हमारे राज्य के अंदर या किसी भी राज्य में हाईकोर्ट की स्थापना का प्रावधान है? तो वो है आर्टिकल 214। आपसे क्वेश्चन बनता है कि राज्यों में उच्च न्यायालय के गठन का प्रावधान कौन से आर्टिकल में है? 214 में है। ठीक है, और इन आर्टिकल्स को हमने पहले भी याद किया था। 124 सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड है, इन्हीं नंबर को आगे पीछे कर दीजिए 214 बनेगा। इसमें राज्यों में हाई कोर्ट है और इसी नंबर को फिर आगे पीछे कर दीजिए 241 बनेगा। यहां पर केंद्र शासित प्रदेशों का हाई कोर्ट है। ठीक है, इन तीनों को साथ में याद करेंगे। एक आर्टिकल है 231, दो या दो से ज्यादा राज्यों का एक हाई कोर्ट हो सकता है, यह कहता है आर्टिकल 231। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल। वापस आते हैं उत्तराखंड हाईकोर्ट पर। जब उत्तराखंड हाईकोर्ट का गठन हुआ, जो कि नैनीताल में है, इसे नैनीताल हाईकोर्ट भी बोला जाता है, 9 नवंबर 2000 में इसका गठन होता है। ये देश का कौन सा हाई कोर्ट था? तो ये देश का 20वां हाई कोर्ट है, ठीक है, इसे भी आपने याद करना है। हमने ऊपर बात करी पहले जज कौन थे, चीफ जस्टिस। पहले रजिस्ट्रार का नाम भी आपसे पूछा जाता है, हाईकोर्ट के पहले रजिस्ट्रार जनरल, उनका नाम था जीसीएम रावत, उनका नाम भी आपको याद करना है, ठीक है। जो हाईकोर्ट का भवन है आपका, इसका निर्माण किसने करवाया था? ये क्वेश्चन बन चुका है पेपर में। सेंटोनी मैकडोनल्ड के द्वारा इस भवन का निर्माण करवाया गया था, ठीक है। कब करवाया गया? तो शुरुआत हुई अठारह सौ सत्तानवे से 1900 में जाकर ये बनकर तैयार हुआ था, ठीक है। इस भवन को, जो ये हाईकोर्ट भवन था, इसका निर्माण बकिंघम पैलेस की तर्ज पर किया गया था और इसका डिजाइन स्टीवंस ने बनाया था। इन दोनों का नाम याद करेंगे, ठीक है। बनवाया किसने? मैकडोनल्ड ने। डिजाइन किसने बनाया? स्टीवंस ने, ठीक है। अगर हम कुल जजों की बात करते हैं, आपसे क्वेश्चन बनते हैं कि उत्तराखंड उच्च न्यायालय में कुल जजों की संख्या कितनी है। देखिए, जब हाईकोर्ट बना था उस समय यहां पर टोटल सात जज होते थे। 2003 में संख्या को 9 कर दिया गया। वर्तमान की अगर हम बात करते हैं तो वर्तमान में 9 परमानेंट जजेस और 2 अतिरिक्त जजेस यहां पर शामिल हैं। तो अगर आपसे पूछेगा उत्तराखंड हाईकोर्ट में जजों की संख्या बताइए तो आप 9 बताएंगे, कुल पूछेगा तो आप 11 बताएंगे, ठीक है। इसको आपने ध्यान रखना है। और एक और चीज जो हाल ही में न्यूज में भी आया था, कैबिनेट की मोहर मिल चुकी है, कैबिनेट की मंजूरी मिल गई है। जो हाईकोर्ट आपका अभी मेन नैनीताल में है उसे अब हल्द्वानी शिफ्ट किया जा सकता है, इसको भी आपने ध्यान रखना है। तो एक क्वेश्चन से हमने इतने सारे क्वेश्चन यहाँ पे कवर किए। नेक्स्ट है हमारा उत्तराखंड का मौसम संबंधी पहला डॉपलर रडार का उद्घाटन कहां पर किया गया है? देखिए, उत्तराखंड में मौसम संबंधी जो पहला डॉपलर रडार है आपका, इसे मुक्तेश्वर में स्थापित किया गया। ये भी करंट अफेयर का काफी अच्छा क्वेश्चन है। 2021 में ही इसको यहां पर स्थापित किया गया था। मौसम से संबंधित होगा ये डॉपलर रडार, जो कि मौसम की हमें पूर्व जानकारी दे सकता है, ठीक है, उसमें मदद कर सकता है कि आने वाला जो मौसम है वो कैसा हो सकता है, ठीक है। तो पूर्व अनुमान लगाने के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। कहां स्थापित किया गया? मुक्तेश्वर में किया गया, इसे आपने ध्यान रखना है। इसके अलावा इसी प्रकार के दो रडार और स्थापित किए जाएंगे उत्तराखंड में, एक होगा आपके लैंसडॉन में और एक होगा टिहरी के सुरकुंडा में। इन दोनों को भी आपने याद करना है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जनपद में राज्य का पहला ट्यूलिप गार्डन बनाया गया है? तो राज्य का पहला ट्यूलिप गार्डन ये बना है पिथौरागढ़ में। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। 2020 में ये बना है, 19 में इसे मंजूरी मिली थी, 20 में ही ये बना है। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, पेपर में बन सकता है।
नेक्स्ट है, निम्न में से किस स्थान पर भारत का पहला ग्लास ब्रिज बनाया जाना था, या फिर कह सकते हैं बनाया गया है? तो भारत का पहला ग्लास ब्रिज ये आपके ऋषिकेश में बनाया गया है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। और भारत का दूसरा ग्लास ब्रिज कहां बनाया गया है? तो ये बनाया गया है बिहार में, ठीक है। इसको भी आपने ध्यान रखना है, क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड का सबसे बड़ा बायोडायवर्सिटी पार्क कहां खोला गया है? तो ये भी आपके जून 2020 में बना है, करंट का एक क्वेश्चन है। उत्तराखंड का सबसे बड़ा बायोडायवर्सिटी पार्क यानी कि जैव विविधता उद्यान कहां पर खोला गया है? ये आपके हल्द्वानी में खोला गया है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। सबसे बड़ा है तो आपको इसका एरिया पता होना चाहिए क्योंकि सबसे बड़ा है, ये आपके 18 एकड़ जमीन पर फैला हुआ है, ठीक है। और इस पार्क में 500 के करीब प्रजातियों को यहां पर संरक्षित किया गया है, ठीक है, जो पौधे हैं उनकी। तो इसे आपने याद करना है, सबसे बड़ा बायोडायवर्सिटी पार्क। हल्द्वानी को लेकर आपसे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं हल्द्वानी से जुड़े हुए। तो एक आप कीजिए, जहां पे आप नोट्स बनाते हैं वहां पर हल्द्वानी की हेडिंग बनाइए और सारे क्वेश्चंस को हल्द्वानी के साथ आप यहां पर एक जगह पर लिख लीजिए। हल्द्वानी से ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं और कितने प्रीवियस ईयर के हैं वो सारे हम यहीं पर लिख लेते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन बनता है, हल्द्वानी का प्राचीन नाम क्या था? हल्द्वानी का प्राचीन नाम था बमोरी, इसको याद करेंगे, ठीक है। यहां पर हल्दू के पेड़ की अधिकता है, इसीलिए इसका नाम हल्द्वानी पड़ा। क्वेश्चन बनता है, इसे वर्तमान नाम किसने दिया? तो वर्तमान नाम दिया इसे विलियम ट्रेल ने, ठीक है। इसको भी याद करेंगे, दो क्वेश्चन हो गए, प्राचीन नाम और वर्तमान नाम किसने दिया? विलियम ट्रेल ने। एक क्वेश्चन और बनता है ट्रेल को लेकर के कि आधुनिक हल्द्वानी का निर्माण किसने करवाया? तो आधुनिक हल्द्वानी का निर्माण भी विलियम ट्रेल ने करवाया था। नाम इसने कब दिया था? 1834 में, ठीक है। विलियम ट्रेल ने हल्द्वानी में अपने लिए एक बंगला बनवाया था जिसे हम कहते हैं खाम का बंगला, ठीक है। क्वेश्चन बनता है, हल्द्वानी स्थित खाम का बंगला किससे संबंधित है? तो आप बताएंगे विलियम ट्रेल से संबंधित है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फिर अगर हम आगे चलें, क्वेश्चन बनता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जो 1000 क्रांतिकारी थे उन्होंने हल्द्वानी पर कब्जा कर लिया था। कब किया था? 17 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। इस समय कुमाऊं कमिश्नर सभी जानते हैं, बहुत बार पेपर में आया, हेनरी रैमजे था। रैमजे ने किसे हल्द्वानी में क्रांति के दमन के लिए भेजा था? जो रैमजे था उसने मैक्सवेल को भेजा था। इसे भी आपने याद करना है कि हल्द्वानी में क्रांति के दमन के लिए किसे भेजा गया? मैक्सवेल को भेजा गया। 17 सितंबर को क्रांतिकारियों का अधिकार था। 18 सितंबर को यानी अगले ही दिन वापस से ब्रिटिश का यहां पर कब्जा हो गया था। तो एक क्वेश्चन ये याद करेंगे।
अगला क्वेश्चन जो हल्द्वानी से बनता है, सारे क्वेश्चन हल्द्वानी के हम यहीं पे खत्म करेंगे। अगला क्वेश्चन जो हल्द्वानी से बनता है, हल्द्वानी में नहरें बनवाने का काम किसने किया? तो हल्द्वानी में नहरें बनवाने का काम हेनरी रैमजे के द्वारा किया गया, इसको भी आपने याद करना है। फिर आते हैं, अगर हम आगे चलें तो एक वर्ष आएगा 1918। 1918 में कुमाऊं परिषद का दूसरा अधिवेशन आयोजित होता है और ये दूसरा अधिवेशन हल्द्वानी में होता है। कुमाऊं परिषद के अधिवेशनों से सवाल आते हैं। कुमाऊं परिषद का दूसरा अधिवेशन हल्द्वानी में होता है, 1918 में होता है और इसकी अध्यक्षता तारादत्त गैरोला करते हैं। इसे भी आपने याद करना है। हल्द्वानी नगर पालिका कब बनी? तो हल्द्वानी नगर पालिका 1966 में बनी और हल्द्वानी को नगर निगम 2011 में घोषित किया गया। ये दोनों याद करेंगे, क्वेश्चन बन जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और हल्द्वानी को लेकर के, लघु उद्योग सेवा संस्थान कहां पर है? आपके हल्द्वानी में है। ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है। लघु उद्योग सेवा संस्थान कहां है? हल्द्वानी में। दूसरा, उत्तराखंड की सबसे बड़ी व्यापारिक मंडी कहां है? हल्द्वानी में है। तीसरा, उत्तराखंड की सबसे पहली या प्रथम बांस मंडी ये कहां है? हल्द्वानी में है। चौथा, देश की पहली जैविक कृषि मंडी कहां प्रस्तावित है? वो भी हल्द्वानी में है। पांचवां क्वेश्चन, ब्रिटिश काल में हल्द्वानी को क्या कहा जाता था? तो ब्रिटिश काल में हल्द्वानी को पहाड़ का बाजार बोला जाता था। छठवां जो क्वेश्चन बनता है, ऊपर हमने सारे फैक्टों को देखा, अब यहां पर जल्दी से इन वन लाइनर्स को लिख लीजिए जो हमने यहां पर देखे कि सबसे बड़ी व्यापारिक मंडी, सबसे पहली बांस मंडी, देश की पहली जैविक कृषि मंडी, ब्रिटिश काल में पहाड़ का बाजार, उत्तराखंड का पहला प्लाज्मा बैंक ये भी कहां खोला जाएगा? ये भी आपके हल्द्वानी में खोला गया है। एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, नाहन पर्वत श्रृंखलाएं कहां स्थित हैं? हल्द्वानी के निकट स्थित हैं। हल्द्वानी कौन सी नदी के तट पर है? हल्द्वानी आपके गौला नदी के तट पर स्थित है। हल्द्वानी में ओपन यूनिवर्सिटी स्थित है, कब बनी थी? हल्द्वानी में उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय है जो 2005 में बना, हल्द्वानी में है। इंदिरा गांधी क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है? ये भी आपके हल्द्वानी में स्थित है, 2016 में बना था, ठीक है। इंदिरा गांधी क्रिकेट स्टेडियम हल्द्वानी में है, राजीव गांधी वाला देहरादून में है, ठीक है। ग्रामीण एवं कृषि विकास समिति, पिछले वर्ष Ukpsc ने इसको पूछा था, तो ग्रामीण एवं कृषि विकास समिति ये भी आपके हल्द्वानी में है, आपने याद करना है। कब बनी थी ये समिति? उन्नीस में। उच्च शिक्षा निदेशालय प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, कहां पर स्थित है? हल्द्वानी में स्थित है उच्च शिक्षा निदेशालय, ठीक है। सुशीला तिवारी मेमोरियल हॉस्पिटल कहां स्थित है? हल्द्वानी में स्थित है। कब खुला था? उन्नीस में। 2004 में मेडिकल कॉलेज का इसको दर्जा दिया गया और 2010 में राजकीय मेडिकल कॉलेज का दर्जा दिया गया। आईटीबीटी पार्क कहाँ है? हल्द्वानी में है। राज्य के अंदर कत्था उद्योग ये कहाँ है? हल्द्वानी में है। राज्य का जो पहला दुग्ध डेयरी संघ था जो उन्नीस सौ उनचास में खोला गया, कहाँ खोला गया? हल्द्वानी में। ठीक है। वन एवं पंचायत प्रशिक्षण एकेडमी कहाँ स्थित है? ये भी आपके हल्द्वानी में स्थित है। तो हल्द्वानी से हमने सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर किया। उम्मीद करता हूं आपने इनको अच्छे से नोट किया होगा। इससे आपको चीजों को लिंक करने में आसानी होगी और एक जगह के क्वेश्चन हम एक जगह पर इनको करने से आपको इनको याद करने में भी मदद मिलेगी। चलिए नेक्स्ट है, उत्तराखंड में पहला कोविड नाइनटीन का मामला निम्न में से किस तिथि को आया था? तो करंट में हो सकता है पूछ लिया जाए, कई बार हम इसको कर चुके हैं। पहला कोविड मामला उत्तराखंड में 15 मार्च 2020 को आया था। अगर हम दुनिया की बात करते हैं, दुनिया में पहला कोरोना का केस कब आया था? ये आया था 17 नवंबर 2019 को। चाइना में आया था, चाइना का जो हुआन है उसके हुबई प्रांत में आया था। ठीक है, भारत की बात करें तो भारत में पहला जो केस आया था वो 30 जनवरी 2020 में आया था। उत्तराखंड में 15 मार्च 2020 में आया था। ठीक है, ये तीन इंपॉर्टेंट डेटें, दुनिया में पहला, भारत में पहला, उत्तराखंड में पहला। डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना को महामारी कब घोषित किया था? इसको भी हम कर चुके हैं, 11 मार्च 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने इसे महामारी घोषित कर दिया था। भारत ने इसे आपदा घोषित कब किया? तो भारत ने भी इसे 14 मार्च 2020 को आपदा घोषित कर दिया और उसी दिन 14 मार्च को ही उत्तराखंड ने भी इसे महामारी घोषित कर दिया था। और अगले ही दिन 14 तारीख को उत्तराखंड महामारी घोषित करता है, अगले ही दिन पहला केस यहां पर आ जाता है। इसको आपने याद करना है। कोरोना के दौरान एक नगर निगम जिसने एक अभियान चलाया था, प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ, किसने चलाया? हो सकता है पूछ लिया जाए, देहरादून नगर निगम। इसको भी आपने ध्यान रखना है। ठीक है, भारत में सर्वप्रथम कोरोना का टीका किसे लगाया गया था? देखिए, भारत में सबसे पहला जो कोरोना का टीका लगाया गया था ये आपके जनवरी 2021 में लगा था और किसको लगाया गया था? मनीष कुमार को लगाया गया था। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। एम्स के ये एक सफाई कर्मी थे, सबसे पहला टीका इन्हीं को लगाया गया था। हो सकता है पूछ लिया जाए। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में आरोही योजना का संबंध किससे है? आरोही योजना काफी पुरानी योजना है, 2002 में इसको शुरू किया गया था और इसका संबंध अध्यापकों और विद्यार्थियों की कंप्यूटर शिक्षा से है। ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। कब शुरू की गई थी? 2002 में। कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं जो आपसे पूछी जाती हैं, अगर हम बात करें पुरानी योजनाओं की, तो एक आती है आपसे सहकारी सहभागिता योजना, कब शुरू करी गई? आप बताएंगे 2005 में। पौधरोपण नीति लास्ट वीडियो में भी हमने बात करी थी 6 जून 2006 को, ठीक है। महिला सशक्तिकरण वर्ष कब मनाया गया? प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, 2006-2007 को महिला सशक्तिकरण वर्ष के रूप में मनाया गया था। दीनदयाल उपाध्याय उत्तराखंड ग्रामीण आवास योजना कब बनी? ये बनी आपके 2007 में। ये कुछ पुरानी योजनाएं जो आपसे पूछी जाती हैं। आगे हम और योजनाओं के बारे में बात करेंगे। उत्तराखंड में मेरा गांव मेरा धन योजना की शुरुआत कब की गई थी? मेरा गांव मेरा धन योजना ये 2014 में शुरू करी गई थी। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। 2014 में इसी नाम से मिलता जुलता एक और योजना शुरू की गई, मेरी बेटी मेरा धन योजना। कब शुरू हुई? ये भी 2014 में हुई। और एक और योजना मेरा पेड़ मेरा धन, ये योजना भी 2015 में शुरू हुई। तो तीन योजनाएं एक दूसरे से मिलता जुलता नाम है, बस अपना याद करना है। गांव और बेटी दोनों 2014 में, और पेड़ वाली योजना मेरा पेड़ मेरा धन ये 2015 में हुई। बस इतना आपने याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इनमें से कौन यहां पर है जो गलत सुमेलित है? सही आंसर है इनमें से कोई नहीं, यानी कि सभी के सभी आपके सही सुमेलित हैं। देश का पहला कवक पार्क, जिसे हम कहते हैं लाइकेन पार्क, बहुत बार कर चुके हैं। देश का पहला लाइकेन पार्क आपके पिथौरागढ़ के मुनस्यारी में खुला था 2020 में, ठीक है। उत्तराखंड का पहला बाल थाना ये देहरादून में खुला 2021 में, ये भी आपका सही है। पॉलिनेटर पार्क की बात करें तो ये आपके हल्द्वानी में है, ये भी आपका सही है। तो इसे भी आपने याद करना है, तीनों के तीनों आपके सही हैं। उत्तराखंड का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल जिलासू निम्न में से किस जनपद में स्थित है? तो कहाँ है ये? आपके चमोली जनपद में पड़ता है। पर्यटन स्थल पूछ लिए जाते हैं, जैसे एक बार पूछा गया था खिरसू पर्यटन स्थल कहाँ है, तो ये आपके पौड़ी गढ़वाल में पड़ता है। उत्तराखंड में खनन नीति की घोषणा कब की गई थी? खनन नीति की अगर हम बात करते हैं, लास्ट वीडियो में हमने बात करी थी 4 अप्रैल 2001 में खनन नीति की घोषणा करी गई थी। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको भी आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा, उत्तराखंड में भकार का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो उत्तराखंड में भकार शब्द जो है आपका अनाज संग्रह या अनाज या खाद्यान्न भंडारण के लिए किया जाता है। ठीक है, भकार का अर्थ किससे है? अनाज संग्रह या खाद्यान्न भंडारण से। ये क्वेश्चन भी एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, याद करेंगे। उत्तराखंड के निम्न में से किस व्यक्ति को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया था? देखिए ध्यान रखना, यहां पर 2021 का पूछा है, 2022 का नहीं पूछा है। हम 21 और 22 दोनों आपको याद करने होंगे। अगर हम बात करें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021, तो ये मिला था अनुराग रमोला को। और अगर हम बात करते हैं 22 के लिए, तो 22 के लिए ये अवार्ड शिवम रावत को दिया गया था। तो इनको आपने याद करना है। 21 में अनुराग रमोला और 22 में शिवम रावत, दोनों पूछे जाने के प्रबल चांसेस हैं। उत्तराखंड के कुमाऊनी भाषा में झोई शब्द का संबंध किससे है? तो यहां पर एक कुमाऊनी शब्द दिया गया था जिसका संबंध बताया गया है कि खाद्यान्न पदार्थों से इसका संबंध है। ठीक है, पंडित नैन सिंह सर्वेयर पर्वतारोहण प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये आपके पिथौरागढ़ में स्थित है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड स्वान योजना का संबंध किससे है? देखिए अगर हम बात करें उत्तराखंड स्वान योजना की, ठीक है, स्वान इसका है नाम, इंग्लिश में अगर हम लिखते हैं पूरा नाम, अगर हम फुल फॉर्म की बात करें स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क, ये आपके बैंडविड्थ कनेक्टिविटी से संबंधित है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उत्तराखंड जननी सुरक्षा योजना कब प्रारंभ करी गई थी? देखिए उत्तराखंड जननी सुरक्षा योजना इसकी शुरुआत करी गई थी 2005 में। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस योजना को लेकर के तीन महत्वपूर्ण बातें आपको याद करनी है, जो हमने एक बार पहले भी जब हमने B S Negi one liner series cover करी वहां पर भी डिस्कस किया था। तीन महत्वपूर्ण बातें। पहला, इसकी शुरुआत 2005 में करी गई। इस योजना के तहत जो भी गर्भवती महिलाएं किसी सरकारी अस्पताल में किसी बच्चे को जन्म देती हैं तो उनको 1400 रुपए की धनराशि वहां पर दी जाती है। ठीक है, पहला पॉइंट आपको यह याद करना है। दूसरा पॉइंट, 2015 में इस योजना के अंतर्गत एक और योजना को शामिल किया गया, खुशियों की सवारी योजना, जिसके तहत जो खुशियों की सवारी योजना है वो जो महिला है और जो उनका बच्चा है उसे वो सुरक्षित घर तक लेकर जाएंगे। ठीक है, कब शामिल किया गया इसमें खुशियों की सवारी को? 2015 में। और तीसरा 2017, जब ये 1400 रुपए की धनराशि को बढ़ाकर 6000 रुपए कर दिया गया 2017 में। ये तीनों वर्ष आपको याद करने हैं, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए उत्तराखंड सरकार द्वारा शुरू किया गया सचेत निम्न में से क्या है? देखिए, उत्तराखंड सरकार के द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया था, ठीक है, एक पोर्टल है ये, नाम है इसका सचेत, और ये शुरू किया गया भूकंप से बचने के लिए, ठीक है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। भूकंप से बचने या जो आपदा है उनसे बचने के लिए एक पोर्टल की शुरुआत करी गई जिसका नाम है सचेत, तो इसे आपने ध्यान रखना है। 2019 में इसकी शुरुआत करी गई थी, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इनमें से कौन यहां पर सुमेलित नहीं है, चलिए देखते हैं। अटल खाद्यान्न योजना क्या 11 फरवरी 2011 में शुरू हुई? बिल्कुल सही है, यहीं पर शुरू हुई। उत्तराखंड पौधरोपण नीति ऊपर हमने बात करी 6 जून 2006। उत्तराखंड आपातकालीन सेवा 15 मई 2008, ये भी बिल्कुल सही है। जो 108 आपातकालीन सेवा है उसकी शुरुआत 2008 में होती है और फिर इसकी सहायक सेवा के रूप में डोली सेवा की शुरुआत होती है 2012 से। तो तीनों के तीनों यहाँ पर सही सुमेलित हैं। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी सुमेलित हैं। तो इसे आपने याद करना है। ये कुछ इंपॉर्टेंट योजना और नीतियां उत्तराखंड की और इंपॉर्टेंट योजनाओं की अगर हम बात करें जो पेपर में पूछी गई हैं और पूछे जाने के जिनके चांसेस हैं। देखिए, एक आती है आपसे पूछी जाती है ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना, इसे कब शुरू किया गया था? तो ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना 2009 में शुरू करी गई। क्वेश्चन बनता है। राष्ट्रीय युवा नीति को हमने प्रीवियस वीडियो में देखा 5 सितंबर 2011। उत्तराखंड वन संसाधन प्रबंध योजना कब शुरू हुई? 2014। तीलू रौतेली पेंशन योजना कब शुरू हुई? 2014, ठीक है, तीलू रौतेली पेंशन योजना। सहकारिता किसान कल्याण योजना कब शुरू हुई? 1 अक्टूबर 2017। होम स्टे योजना इसकी शुरुआत कब की गई? होम स्टे योजना 2018 में आई। राज्य स्टार्टअप नीति कब आई? 2018 में आई। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना ये भी आपके 2018 में आई। 13 जिला 13 पर्यटन ये योजना कब आई? 16 मई 2018। और इसी दिन एक और योजना आई, एकल महिला ऋण योजना, 16 मई 2018। अटल आयुष्मान उत्तराखंड योजना प्रीवियस वीडियो में बात करी थी 25 दिसंबर 2018। देश को जानो योजना 2019 में शुरू हुई। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना 2020 में शुरू हुई। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट योजना जो आपको पता होनी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना, इसकी शुरुआत कब करी गई? 1 जून 2002 से, ठीक है।
उत्तराखंड सरकार के द्वारा किन वर्षों को पर्यटन वर्ष के रूप में मनाया गया? दो वर्ष आपको याद करने हैं, 2001 और 2015, इन्हें पर्यटन वर्ष के रूप में मनाया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ष, योजना और नीतियों को लेकर के ये सारे कुछ ऐसे थे जो आपसे पेपर में पूछे गए हैं। ये पर्यटन वर्ष पूछा गया है, जो आपकी वीर चंद सिंह गढ़वाली पर्यटन योजना है वो पूछी गई है, आपकी राष्ट्रीय युवा नीति पूछी गई है, ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना, 108 आपातकालीन सेवा, पौधरोपण नीति, ये सब आपसे पेपर में पूछे गए हैं। उम्मीद करता हूं आपने इनको नोट कर लिया होगा। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा उत्तराखंड विंसर ईयरबुक सीरीज का आज हमने इकतीसवां पार्ट यहाँ पे कवर किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आज की क्लास पसंद आई है, क्वेश्चन अगर आपको अच्छे लगे हैं, एक्सप्लेनेशन अगर आपको अच्छी लगी है और आपने यहाँ पर कुछ सीखा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और साथ ही आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पर सही हुए वो भी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you friends.